दुनिया में सबसे ज्यादा मुस्लिम देशों की संख्या है वहीं इनमें से कई देश सबसे अमीर देशों की लिस्ट में भी आते हैं जिनमें आज भी शाही प्रथा हैं इन राजगरानों की खुबसूरत महरानिया अपसर अपने खुबसूरती की वजह से चर्चा में रहती और इसी सिलसले में आज हम आपको दुनिया की पांच सबसे खुबसूरत मुस्लिम राजगरानों की प्रिंसेज के बारे में बता रहे हैं नमबर वन पर हैं शेखा माहरा UAE के प्रधानमंत्री और उप्राष्ट पती शेख मुहमद बिन राशिद अलमक्तूम की बेटी शेखा माहरा परिवार की कलौती ऐसी प्रिंसेज हैं जो एक अच्छी प्लेयर भी हैं बेहत खुबसूरत होने के अलावा महरा कराके और टाइक्वांडो की भी चैंपियन है शेखा ने साल 2006 में एशियन गेम्स में सिल्वर मैजल भी चीता है नमबर टू पर हैं प्रिंसेज अमीरा साओधी अरग के प्रिंस अलवालिद बिन तलाल की एक्स वाइफ प्रिंसेज अमीरा अपनी खुबसूरती के साथ साथ सोशल वर्क के लिए भी हमेशा सुर्खियों में रहती है 2013 में इनका अपने पती से तलाख हो गया और अवो बेहद मशूर बिजनस वूमन में शुमार है नमबर त्री पर आती हैं रनिया प्रिंस अब्दुल्ला सेकंड के पतनी रनिया जॉर्डन की प्रिंसेज है 31 अगस्त 1970 को पैदा हुई रनिया के पास शादी से पहने तक 228 करोड रुपे की संपत्ती थी फोप्स ने 2016 में इन्हें दुनिया की 100 पावरफुल वुमन की लिस्ट में भी शामिल किया था नमबर फोर पर आती हैं लला सल्मा मौरग को की लला सल्मा एक साधरान टीचर के घर में पैदा हुई थी लेकिन एक पार्टी के दौरान मौरग को की टिंक मौहमत की लज़र सल्मा पर पड़ी और ये मुलाकात प्यार में बदल गई कुस समय बाद ही मौहमत ने सल्मा से शादी कर ली अब लला देश की सबसे बड़ी होल्डिंग कम्पनी की मालिक है नमर फाइव पर है हजा हाफिस सुरूल हजा हाफिस सुरूल वरुनई के सुल्तान हसन बोलकिय की बेटी है बला की खुबसूरत हजा सामाजे कारियों के लिए खुब मशूर है फोबस ने इने साल 1997 में दुनिया की सबसे अमीर लेडी बताया था इनकी शादी में 2 करोड डॉलर खर्च किये गए थे तो ये थी मुस्लिम देशों की वो 5 महरानिया जो ना सिर्फ अपने हुसन के वजह से जर्चित हैं बल्कि अपने लीक से होट कर किये गए काम की वजह से भी इंडिया न्यूज वायरल आपके लिए देश और दुनिया से ऐसी ही इंट्रस्टिंग इंफॉर्मेशन लाता रहेगा न्यूज की डेगुलर अपडेट के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को